नमस्कार, jharkhandi news में आपका स्वागत है। नजर डालते हैं आज की दस बड़ी खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को तीन शहरों नोएडा, मुंबई और कोलकाता में कोरोना टेस्टिंग लैब की शुरुआत की। मोदी ने कहा, आज भारत में पाँच लाख से ज़्यादा टेस्ट हर रोज हो रहे हैं। आने वाले दिनों में दस लाख टेस्ट हर दिन करने की कोशिश हो रही है। आपको बताते चले कि देश में कोरोना के केस चौदह लाख से ज़्यादा हो गए हैं, पर राहत की बात यह है कि ठीक होने की रेट चौंसठ दशमलव एक नौ फीसदी है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद की एक बार फिर से कोरोना जांच होगी। उनतीस या तीस जुलाई को हो सकती है जांच। दरअसल लालू प्रसाद के एक सेवादार के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद उनकी और उनके साथ रहने वाले लोगों की कोरोना जांच कराई गई थी। लालू प्रसाद की रिपोर्ट तो नेगेटिव आई, लेकिन उनके तीन सेवादार कोरोना पॉजिटिव निकले, इसलिए फिर से उनकी कोरोना जांच कराई जाएगी। अब नजर डालते हैं गुमला की बड़ी खबर पर। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए गुमला चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा गुमला शहर में लगाए गए सेल्फ लॉकडाउन को वापस ले लिया है। अट्ठाईस जुलाई से अब दुकानें खुलेंगी। अब नजर डालते हैं लातेहार की बड़ी खबर पर। भाजपा नेता हत्याकांड का मुख्य आरोपी कोविड सेंटर से फरार। पुलिस ने भाजपा नेता जयवर्धन सिंह हत्याकांड के मुख्य आरोपी को चौदह जुलाई को गिरफ्तार किया था। कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद पुलिस सुरक्षा के बीच उसका इलाज चल रहा था, जहां से वह भाग निकला है। अब देखते हैं रांची राजधानी की खबर। डी सी छवि रंजन ने कोविड अस्पताल की व्यवस्था और अस्पतालों में दिए जा रहे खाने की जानकारी ली। कोविड अस्पताल में भर्ती मरीजों को पौष्टिक आहार दिया जाएगा। घटिया खाना देने वाली एजेंसी पर होगा एक्शन। फ्रांस से पांच राफेल रवाना। फ्रांस के मेरीनेक एयर बेस से पांच राफेल फाइटर विमानों का पहला बैच रवाना हो चुका है। सात हजार किलोमीटर की दूरी तय कर यह बैच बुधवार उनतीस जुलाई को भारत पहुंचेगा। आपको बताते चले कि भारत ने फ्रांस के साथ दो हज़ार सोलह में अंठावन हजार करोड़ में छत्तीस राफेल फाइटर जेट की डील की थी। नानावती हॉस्पिटल में कोविड नाइन्टीन का इलाज करा रही ऐश्वर्या राय बच्चन और उनकी बेटी आराध्या का टेस्ट नेगेटिव आया है और उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। इस बात की जानकारी ऐश्वर्या के पति और अभिनेता अभिषेक बच्चन ने ट्विटर पर दी है। अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन की कोई अपडेट नहीं दी गई है।
बिहार में बाढ़ से सोमवार को विभिन्न इलाकों में आधा दर्जन लोगों की मौत हो गई। कोसी पूर्व बिहार में पानी में डूबने की सिलसिला जारी है। बाढ़ के कारण पानी लोगों के घर तक पहुंच गए हैं। चौथी सोमवारी को बाबा की हुई पूजा अर्चना, श्रद्धालुओं ने किए ऑनलाइन दर्शन। अब नजर डालते हैं कोरोना अपडेट पर। देश में कोरोना केस चौदह पॉइंट पाँच लाख के पार हो गए हैं, जिसमें नौ लाख से ज़्यादा ठीक हो गए हैं, जबकि तैंतीस हजार लोगों की मौत हो गई है और पाँच लाख के करीब लोग एक्टिव हैं। झारखंड में कोरोना केस आठ हज़ार चार सौ उनासी हो गया है, जिसमें तीन हज़ार सात सौ चार लोग ठीक हो चुके हैं, जबकि छियालीस लोगों की मौत हो गई है। वर्तमान में एक्टिव केस की संख्या चार हज़ार छः सौ नवासी है। ये था आज की दस बड़ी खबर। हर दिन के बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं कल की दस बड़ी खबरों के साथ। धन्यवाद।